MP में मौनसून के पूरा एक्टिव होने पर सामने आया बड़ा अपडेट मध्य प्रदेश में मौनसून के पूरी तरहावी होने के बाद कई जिलों में जमाजम बारिश का दौर भी जारी है मध्य प्रदेश में मौसूनी बरसात को लेकर मौसम विभाग का बड़ा अपडेट सामने आया है मौसम विभाग ने बारिश पर अगले दो से तीन दिनों तक भारी बारिश पर अलर्ट जारी किया है एमपी की राजधानी भोपाल, चंबल, जबलपुर, रीवा, शहडोल, सागर, ग्वालियर आधी में बारिश का दोर अगले दो दिनों तक जारी रहने का पूर्वानुमान है मौसम विभाग की चेतावनी के बाद मोहन सरकार भी अलर्ट मोर पर आ गई है सरकारी कर्मचारियों को 2400 घंटे सतरक रहने की सक्त हिदायत दी गई है जल भराव से लेकर सरकों पर बरसाती पानी के जमने से लोगों को ट्रैफिक जाम की समस्या से जूजना पर रहा है नदियों और नालों का जलस्तर बढ़ने के बाद लोगों से सतरक रहने की अपील की जा रही है मौसम विभाग के पूर्वानुमान की बात मानें तो मध्य प्रदेश में एक स्ट्रांग सिस्टम की मुझूदगी दर्ज की गई है ऐसे में प्रदेश भर में बारिश का दौर जारी रहेगा बारिश होने की वज़े से नदियों का जलस्तर भी बढ़ेगा भोपाल, अशोकनगर, सीधी, मुरैना, सतना, मंदसौर, गुना, शिवपुरी, भिंड, जबलपुर, शहडोल, चंबल आदी में तेज बारिश पर अलट जारी किया गया है जबकि उज्जैन और इंदौर में हलकी बारिश का पूर्वानुमान है प्रदेश और शहर की हर छोटी बड़ी अपडेट्स के लिए हमारे सोशल मीडिया हैंडल बुंदेली हलचल को फॉलो जरूर करें, धन्यवाद